आपने jesse james का नाम ज़रूर सुना होगा और अगर आपने jesse james का नाम नहीं सुना तो इसका मतलब है कि आप अमेरिकन हिस्ट्री और अमेरिकन फोकलोर से वाकिफ़ नहीं हैं। खैर कोई बात नहीं, मैं आज आपको एक इंट्रोडक्शन देने वाला हूं और मेरी कोशिश रहेगी कि इसको देखने के बाद आपका दिलचस्पी जो है वो और बढ़ेगी अमेरिकन हिस्ट्री में और अमेरिकन फोकलोर में, jesse james के बारे में और उस ज़माने का जो अमेरिकन ओल्ड वेस्ट था। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ लेट 19th century और अर्ली 20th century America की, जहाँ पे फ्रंटियर्स में उस ज़माने में बहुत बड़े बड़े कमाल के आउटलॉज हुआ करते थे, बाउंटी हंटर्स हुआ करते थे, जिनके बारे में बड़े बड़े लेजेंड्स लिखे गए हैं जो मिथ और फैक्ट को डिवाइड कर देते हैं, जिनके बारे में कुछ लोग कहते हैं कि शायद वो सबसे बड़े हीरो हैं, कुछ लोग उनको विलन मानते हैं, कुछ लोग उनको आउटलॉ कहते हैं, कुछ लोग उनकी पूजा करते हैं। उसी में एक बहुत बड़ा फिगर, एक बहुत बड़ा आउटलॉ या एक बहुत बड़ा फोकलोर हीरो jesse james है, जिसे कि शायद मॉडर्न डे रॉबिन हुड भी कहा जा सकता है और अमेरिकन फोकलोर का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है jesse james का जो फिगर है। अब jesse james कौन थे वो मैंने आपको बताया, उनका एक मिथिकल फिगर है, अमेरिकन फोकलोर में उनको हीरो माना जाता है, पर उनके बारे में ये कहा जाता है कि वो बहुत बड़े बैंक रॉबर थे, उन्होंने ना जाने कितनी बैंक रॉबरीज करी, 17 मर्डर्स के उन पे इल्ज़ाम थे और कुछ लोग उनको मॉडर्न डे रॉबिन हुड भी मानते हैं और कुछ लोग उनको अल कपोन के बाद अमेरिका का सबसे बड़ा क्रिमिनल और आउटलॉ भी मानते हैं। तो इस तरह का मिथिकल फिगर है जिसने हिस्ट्री को डिवाइड किया। तो शुरुआत होती है इसकी अमेरिकन सिविल वॉर में। अब्राहम लिंकन जो यूनियन के प्रेसिडेंट जब बनते हैं वो, तो एक सिविल वॉर चलती है और 4 साल तक चलती है और इसका एंड होता है यूनियन की जीत में, कॉन्फेडरेसी की हार में और एंड में स्लेवरी अबॉलिश हो जाती है। पर साथ ही साथ सदर्न स्टेट्स में थोड़ा सा एक रिजेंटमेंट रहता है, एक उनको ये गुस्सा होता है कि हम हार गए सिविल वॉर में, तो वहाँ पे जन्म होता है कॉन्फेडरेसी बुशवैकर्स का। तो बुशवैकर्स वो गोरिल्ला ग्रुप्स थे जिनका काम था कि बॉर्डर स्टेट्स में जाके या नॉर्दर्न स्टेट्स में जाके ये लोग तहस नहस मचाते थे, लुटेरापन करते थे, ट्रेन्स को लूट लेते थे, डाके डालते थे। तो ये जो जेम्स यंग गैंग है जिसका पार्ट jesse james और उनके भाई फ्रैंक जेम्स थे और यंग ब्रदर्स भी थे, ये बेसिकली इनकी शुरुआत इसी से हुई थी। कॉन्फेडरेसी बुशवैकर्स थे ये, लेकिन आगे जाके धीरे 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 ये फुल फ्लेजेड आउटलॉज बन गए। तो शुरू में जो इनकी मिथिकल इमेज है कि ये सदर्न हीरोज़ हैं और सदर्न फोकलोर का जो पार्ट हैं वो बेसिकली ये खुद ही डिस्ट्रॉय कर देते हैं और ये फुल फ्लेजेड आउटलॉज बन जाते हैं और फिर ये नहीं देखते कि नॉर्थ है कि साउथ है, ये सिर्फ लूट मार मचाते हैं। और लेकिन जो अमेरिकन फोकलोर है वो इनको फिर भी एक हीरोइक वे में प्रेजेंट करता है। और jesse james तो बहुत ही बड़ा फिगर है, उनको जैसे मैंने आपको बताया कि रॉबिन हुड से भी कंपेयर किया जाता है। जेम्स ब्रदर्स जो थे, फ्रैंक और jesse james जो थे, ये मिसूरी को बिलोंग करते थे जो अमेरिका की स्टेट है, और वो बेसिकली एक न्यूट्रल स्टेट भी थी, वो नॉर्थ को भी और साउथ को भी दोनों को सोल्जर्स प्रोवाइड करती थी, सप्लाई प्रोवाइड करती थी। तो बहुत इंटरेस्टिंग हब था जो बुशवैकिंग ये करते थे उसके लिए। अब जब कहानी आगे बढ़ती है तो जेम्स गैंग जो है उसके अंदर जो यंग ब्रदर्स होते हैं वो एक एक करके अरेस्ट हो जाते हैं। फिर बचते हैं jesse james और उनके बड़े भाई फ्रैंक जेम्स, और ये मिल के इस गैंग को आगे लेके जाते हैं और 1882 तक ये लोग जो है इस गैंग को आगे चलाते हैं। तो सिविल वॉर के 10 साल 15 साल के बाद तक इनका दबदबा था और इन्होंने जो कहर मचाया, इन्होंने जो रॉबरीज करी, डाके डाले, ट्रेन लूटी, बैंक लूटी, मर्डर्स किए, वो शायद अमेरिकन हिस्ट्री का डार्केस्ट चैप्टर्स में से एक है। jesse james अपने ग्लोरी में कितने पावरफुल आउटलॉ थे, पर धीरे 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 उनकी रेलेवेंस कम होती जाती है और 34 साल की उम्र में ही वो मर जाते हैं। और यहाँ पे मैं एक बहुत फेमस कोट है the man who shot Liberty Valance का, जो कि जॉन फोर्ड की क्लासिक है, उसमें कहा जाता है when the legend becomes fact print the legend. तो उसी तरह से ये जो jesse james का जो लेजेंड है, जो उनकी हीरोइक इमेज है, ये एक फैक्ट बन गया है और इसीलिए ओवर the years अब इस फैक्ट को ही हम मान के चलते हैं। जो लेजेंड है वो ही अब फैक्ट बन चुका है और जो असली फैक्ट है कि वो एक आउटलॉ थे और बहुत ही ड्रेडेड पर्सनैलिटी थे, वो कहीं ना कहीं हम भूल जाते हैं।